वेलकम तो आर यूट्यूब चैनल 24x7 AP Library तुड़े वी विल डिस्कस सम प्रॉलम्स दा स्टुडेंट्स आर फेसिंग दूरिंग अग्जाम्स इस वीडियो में हम बो सारी प्रॉलम्स डिस्कस करेंगे जो स्टुडेंट्स अपने अग्जाम के टाइम फेस करते हैं पहले हम आपको बताएंगे कि जो भी लिंक है यूगम सान का लिंक है वो डिरेक्ट्ली आपका गूगल क्रोम में कैसे ओपन हो गए उसके लिए आपको गूगल क्रोम को अपने फोन का डिफॉल्ट ब्राउजर सेलेक्ट करना है उसके लिए मैं आपे steps बता रहा हूँ आप अपने phone की settings में जाओगे settings में जाने के बाद आपको more settings में click करना है more settings के बाद permission management में जाना है permission management में आपको जो एक option दिखाई देगा default app settings यह आपका यहाँ पे जो last option शो हो रहा है आपका कहीं पे भी show हो सकता है तो default app setting में आप जाएंगे default app setting में आपको browser का option मिले गए उस browser के option पे आपको click करना है वहाँ पे आपको जो भी आपके phone में browser install होंगे वहाँ पे आपको show हो जाएंगे जैसे के आपको अभी screen पे show हो रहे है उसमें से आपको google chrome को select करना है तो google chrome को select में ने कर दिया है यहाँ पे आप देख रहे हो google chrome को select करने के बाद उसके against a tick show हो रही है तो वह हमारा default browser बन चुका है अभी आप वापिस अपने whatsapp पे जाओगे तो उसमें जब भी form पे क्लिक करोगे गूगल form के test पे क्लिक करोगे तो वह directly आपका google chrome में open होगा जैसे कि आप अभी आपने देख रहे हो गूगल chrome में यह test automatically open हो गया है गूगल chrome में आपको इसलिए प्रैफर कर रहा हूँ क्योंकि गूगल chrome में आपके जो बाकी ब्रॉजर्स में problems face करते हुआ during the exam वह आपको google chrome में face नहीं करनी बढ़ेंगी जो second problem आप face करते हो वह है Adobe scan को जब आप start करते हो first time तो उसमें जो आप screen पे देख रहे हो यह वाली problem है बहुत ज़्यादा students को face करनी पड़ती है access denied की access denied आ जाता है और इसमें लिखाता है you are not eligible to use this product or service due to the service eligibility requirements इसमें error क्या है इस error को fix कैसे करना है इस error को दूर कैसे करना है इसके लिए आपको Adobe scan uninstall करके दबारा से install करना पड़ेगा जब आपके पास ID की demand करने के बाद एक आपके पास यह screen show होती है जिसमें आपको अपना वर्डे फिल करना होता है तो वहां पे आपको 18 years के ऊपर का वर्डे ही फिल करना है 18 years कम से कम यहां पे होनी चाहिए तब ही यह ठीक से काम करेगा otherwise वह access denied वाली प्रावलम आपको phase करनी परेगी तो यहां पे कम से कम 2002 से पहले का बड़े आपको यहां पे इसमें डालना होगा तो यह थी दो प्रावलम्स जो आप mostly phase करते हो the last one is कि जब भी आप image upload करते हो तो उस image में uploading में प्रावलम आती है क्योंकि image का size है जो वो required size से ज्यादा हो सकता है तो prefer करो कि आप adopt scan में PDF बना के वहां पे upload करो और adopt scan में इसलिए prefer कर रहा हूँ क्योंकि बाकी जो PDF maker आप use करते हो उसमें जो भी PDF आप बनाते हो वो कई बार open नहीं होती बाद में जहांपे भी आप upload करते हो बाद में opening में उसमें problem आती है तो जो भी PDF आप adopt scan में बनाओगे वो कहीं पे भी किसी भी system पे open हो सकती है उसमें आपको यह problem face नहीं करने पड़ेगी कि आपके पास teacher का phone आएगा कि आपकी PDF ओपन नहीं हो रही है this is unable to open so to fix these problems you can use adopt scan for making PDF यह थी कुछ problems जो आप during exam phase करते हूं इनसे बचने के लिए ताके exam आपका अच्छा जाए तो आप इन steps को follow कर सकते हूं अगर कोई और problem आप face कर रहे हो exam time तो आप यहां पे comment box में अपनी problem mention कर सकते हूं उसका solution हम आपको next video में दे देंगे तो नेक्स्ट वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब केजिए 24x7 AP library को और साथ में बेल आइकन भी दवाएं ताके आपको हमारी वीडियो के notification भी बेल सकें तो मिलते हैं अगली वीडियो में तेंक्यू तेंक्यू